Hi everyone, my name is Smita Minz. Welcome back to My Channel. So आज इस वीडियो में जो टॉपिक हम डिस्कस कर रहे हैं वो है pathyojana, यानी कि pathyojana किस प्रकार से बनाई जानी चाहिए, यानी कि lessonplan किस प्रकार से होता है, ये इस वीडियो में आज हम देखेंगे। सो, ये जो lessonplan है ये हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए है, क्योंकि यहाँ पे सारी चीज़ें मैंने हिंदी में मेंशन की हुई है। और इस lessonplan यानी कि pathyojana का जो विषय है वो भी मैंने हिंदी लिया हुआ है। सो, जब आप pathyojana बनाएंगे तो अपनी कॉपी में सबसे पहले आप ऊपर सेंटर में हेडिंग डालेंगे pathyojana करके। नीचे आपको लेफ्ट हैंड साइड में दिनांक डालना है, यानी कि डेट मेंशन करनी है। उसके नीचे आप विषय लिखेंगे कि कौन से सब्जेक्ट की क्लास आप लेने वाले हैं। तो हम यहाँ पे हिंदी का टॉपिक देखेंगे, इसलिए विषय में मैंने हिंदी लिखा हुआ है। और हिंदी में भी हम एक लेख देखने वाले हैं, सो ब्रैकेट में मैंने लेख मेंशन किया है। राइट हैंड साइड में आप लोग कक्षा लिखेंगे, कालखंड लिखेंगे, अवधि लिखेंगे और शाला का नाम लिखेंगे। कक्षा यानी क्लास, कालखंड पीरियड, अवधि यानी कि ड्यूरेशन एंड शाला यानी नेम ऑफ स्कूल। इसके बाद आपको नीचे सेंटर में लिखना होगा प्रकरण, यानी कि आपका टॉपिक। और जो टॉपिक हमने लिया हुआ है आज की क्लास के लिए वो हमने लिया है जनसंख्या वृद्धि। तो प्रकरण लिखने के बाद आपको टॉपिक भी मेंशन करना होगा, यानी जनसंख्या वृद्धि लिखना होगा। उसके बाद आप मेंशन करेंगे सामान्य उद्देश्य, यानी इस लेसन को पढ़ाने का, इस पाठ को पढ़ाने का क्या आपका उद्देश्य है। तो पहले हम सामान्य उद्देश्य यानी कि जो जनरल एम्स होते हैं वो मेंशन करेंगे। तीन चार पॉइंट्स यहाँ पे लिखने होते हैं। सो पहला पॉइंट यहाँ पे मैंने मेंशन किया है, भारत में व्याप्त विभिन्न समस्याओं का ज्ञान प्राप्त कर पाएंगे। दूसरा है, जनसंख्या के बारे में सामान्य जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। थर्ड पॉइंट है, विद्यार्थी जनसंख्या की वृद्धि से होने वाली समस्याओं को जान पाएंगे। और लास्ट और चौथा पॉइंट हमारा है, जनसंख्या वृद्धि से होने वाले विभिन्न समस्याओं को हल कर पाएंगे। तो ये हो गया हमारा सामान्य उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य के बाद आपको लिखना होता है विशिष्ट उद्देश्य, यानी कि आपका स्पेसिफिक एम क्या है। तो यहाँ पे एक ही सेंटेंस में जो है इस चीज़ को लिखना होता है। तो यहाँ पे मैंने मेंशन किया है इस विकट समस्या यानी कि जनसंख्या वृद्धि के बारे में विस्तार से समझ पाएंगे। तो ये हो गया हमारा विशिष्ट उद्देश्य। इसके बाद आप हेडिंग डालेंगे पूर्व ज्ञान यानी कि प्रीवियस नॉलेज। बच्चे इस टॉपिक के बारे में पहले से उनको किस प्रकार का या कितना ज्ञान है। तो यहाँ पे आप लिखेंगे, कक्षा में प्रवेश करने से पहले छात्र अध्यापिका यह मानती है कि बच्चों को जनसंख्या के बारे में पता होगा। नेक्स्ट आपको लिखना है शिक्षण सहायक सामग्री यानी कि टीचिंग एड। तो ये आप डायरेक्ट मेंशन कर सकते हैं जो जो चीज़ आप इस्तेमाल करने वाले हैं, या आप इसको दो भाग में बांट सकते हैं, एक सामान्य और दूसरा विशिष्ट। तो यहाँ पे मैंने दो भागों में बांटा हुआ है। सामान्य में मैंने लिखा है चौक, बोर्ड, झाड़न यानी कि जो डस्टर है ब्लैक बोर्ड साफ करने के लिए, संकेतिका यानी कि पॉइंटर एंड पुस्तक। विशिष्ट यानी कि स्पेशल कुछ चीज़ आप यूज़ कर रहे हैं बच्चों को समझाने के लिए, तो वो आप विशिष्ट में मेंशन करेंगे। तो जैसे यहाँ पे मैंने मेंशन किया है जनसंख्या चार्ट, यानी कि आपके पास जनसंख्या का कोई चार्ट है वो आप बच्चों को दिखा करके उनको चीज़ें समझाने वाले हैं। इसके बाद आपको लिखना होता है पूर्व ज्ञान परीक्षण, यानी कि बच्चों को इस टॉपिक से रिलेटेड पहले कितनी जानकारी है वो आप जानेंगे और बच्चों को इस टॉपिक तक किस प्रकार से लाना है इसके लिए आप बच्चों से कुछ बातचीत करेंगे या उनसे कुछ प्रश्न उत्तर करेंगे ताकि आप एक जो इंट्रोडक्शन है वो बच्चों को दे सकें। सो पूर्व ज्ञान परीक्षण के लिए आपको इस प्रकार का एक बॉक्स बनाना होगा जिसको दो भागों में बांटना होगा। एक तरफ आपको लिखना है प्रस्तावित प्रश्न, यानी कि क्या-क्या प्रश्न आप बच्चों से पूछने वाले हैं, और दूसरे तरफ आपको लिखना है संभावित उत्तर, यानी कि बच्चे क्या उत्तर दे सकते हैं। तो इस टॉपिक से रिलेटेड मैंने कुछ क्वेश्चन यहाँ पे लिखे हुए हैं। पहला क्वेश्चन है जनसंख्या किसे कहते हैं, आप बच्चों से पूछेंगे तो बच्चे उत्तर देंगे जनसंख्या लोगों की संख्या को कहते हैं। नेक्स्ट हम पूछेंगे जनसंख्या वृद्धि क्या है, बच्चों का उत्तर आएगा आवश्यकता से अधिक जनसंख्या का होना। नेक्स्ट आप उनसे पूछेंगे क्या जनसंख्या वृद्धि एक समस्या है, तो बच्चे उत्तर देंगे हाँ, जनसंख्या वृद्धि एक समस्या है। नेक्स्ट आप बोलेंगे जनसंख्या वृद्धि समस्या क्यों है, बच्चे उत्तर देंगे जनसंख्या वृद्धि से बेरोजगारी, भूखमरी जैसी समस्या बढ़ती है। नेक्स्ट और लास्ट आपका क्वेश्चन होगा जनसंख्या वृद्धि के घटक या कारण क्या है, तो इसके बारे में बच्चों को जानकारी नहीं होगी तो ये उनके लिए एक समस्यात्मक प्रश्न होगा जिसका कि उत्तर उनको नहीं पता होगा। तो जब बच्चे शांत हो जाएंगे उसके बाद आप अपना उद्देश्य कथन बोलेंगे कि आओ बच्चों आज हम जनसंख्या वृद्धि के कारणों की चर्चा करेंगे।
इसके बाद आपको नेक्स्ट चीज़ जो लिखनी होती है वो है शिक्षण विधि, यानी कि टीचिंग मेथड आप क्या यूज़ करने वाले हैं। तो ये ज़रूरी नहीं है जो मैंने यहाँ लिखा है वही आप अपने हर lessonplan में मेंशन करें। आपके टॉपिक के अकॉर्डिंग आप अपनी शिक्षण विधि, प्रवृद्धि, सूत्र, ये इन चीज़ों में बदलाव कर सकते हैं। तो शिक्षण विधि यहाँ पे मैंने यूज़ की है व्याख्या व वार्तालाप, यानी कि व्याख्या एंड वार्तालाप की जो विधि है उसको मैं इस्तेमाल करूँगी पढ़ाने के दौरान। शिक्षण प्रविधि यानी कि टीचिंग टेक्निक में क्या यूज़ करने वाली हूँ, तो व्याख्यान व स्पष्टीकरण की टेक्निक में इस्तेमाल करने वाली हूँ। शिक्षण सूत्र क्या इस्तेमाल किए हैं मैंने, शिक्षण सूत्र भी आप दो या तीन मेंशन कर सकते हैं। दो पॉइंट मैंने मेंशन किए हैं यहाँ। पहला है सुगम से कठिन की ओर, यानी पहले मैंने उन चीज़ों के बारे में चर्चा की जो कि सरल थी, बच्चों को पता थी, उसके थ्रू मैं उनको कठिन चीज़ों की ओर लेकर के गई। दूसरा मेरा पॉइंट है ज्ञात से अज्ञात की ओर, यानी कि पहले मैंने उस चीज़ के बारे में चर्चा की जो बच्चों को पता थी, उसके बाद मैं उससे रिलेट करते हुए बच्चों को उस टॉपिक तक ले गई, उस पॉइंट तक ले गई जिसके बारे में उनको जानकारी नहीं थी, और उनको व्याख्यान या स्पष्टीकरण के थ्रू मैंने चीज़ों को समझाया। तो ये था आपका विधि, प्रवृद्धि एंड सूत्र। इसके बाद आपका आएगा प्रस्तुतिकरण, यानी कि जो प्रेजेंटेशन आपका होगा कि किस प्रकार से आप बच्चों को फिर इस टॉपिक को पढ़ाएंगे। तो इस प्रकार का एक बॉक्स जो आप लोग देख पा रहे हैं ये आप लोगों को बनाना होगा। सबसे पहले आपका आएगा क्रम संख्या, यानी कि सीरियल नंबर जो हम कहते हैं। फिर आपका आएगा शिक्षण बिंदु, यानी कि सब्जेक्ट मैटर। नेक्स्ट आपको लिखना है छात्र अध्यापिका क्रियाएं, यानी कि टीचर की जो एक्टिविटी रहेगी वो आप यहाँ लिखेंगे। नेक्स्ट में आप छात्र क्रियाएं यानी कि स्टूडेंट्स की जो एक्टिविटी रहेगी वो आप मेंशन करेंगे। और लास्ट में आप लिखेंगे श्यामपट कार्य यानी कि ब्लैक बोर्ड वर्क। तो क्रम संख्या में पहले मैंने डाला पॉइंट वन। शिक्षण बिंदु में आप वो चीज़ लिखेंगे जो आपका टॉपिक होगा या हेडिंग होगा। जैसे सबसे पहले आप क्या बताना चाह रहे हैं बच्चों को, जनसंख्या वृद्धि की एक भूमिका बच्चों को आप देना चाह रहे हैं, तो शिक्षण बिंदु में आपने मेंशन किया जनसंख्या वृद्धि की भूमिका। नेक्स्ट जो खंड है छात्र अध्यापिका क्रियाएं, वहां पे आप लिख, आपने लिखा है भारत की लगातार बढ़ती हुई जनसंख्या एक समस्या के रूप में सामने आने लगी है। जनसंख्या का इस प्रकार दिनों दिन बढ़ना एक भयंकर समस्या है। तो इस दौरान जब आप ये चीज़ बच्चों को बता रहे होंगे या किताब में से पढ़ रहे होंगे तो स्टूडेंट्स की क्या एक्टिविटी होगी, यहाँ पे आप लिखेंगे छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे, यानी स्टूडेंट्स जो है ध्यान से आपकी बातों को सुन रहे हैं या अपनी किताब में देख रहे हैं। अब क्योंकि आप इस समय श्यामपट्ट में यानी कि ब्लैक बोर्ड में कुछ नहीं लिख रहे हैं तो उस खंड को जो है आप खाली छोड़ सकते हैं। जब जब आप ब्लैक बोर्ड में कुछ लिखेंगे तब तब आपको यहाँ पे वो चीज़ लिखनी होगी। नेक्स्ट पॉइंट मैंने डाला है नंबर टू और हेडिंग मैंने दी है शिक्षण बिंदु के अंदर प्राचीन स्थिति। ये फिर मैं बच्चों को बता रही हूँ कि वेदों में दस पुत्रों की कामना की गई है। सावित्री ने अपने लिए सौ भाइयों तथा सौ पुत्रों का वर मांगा था। कौरव भी सौ भाई थे। इस प्रकार अतीत और आज में काफ़ी अंतर हो गया है। इस वक्त भी छात्रों की क्या एक्टिविटी रहेगी कि वो आपकी बात को जो है ध्यानपूर्वक सुनेंगे। नेक्स्ट थर्ड पॉइंट मैंने डाला हुआ है वर्तमान स्थिति, यानी कि प्रेजेंट सिचुएशन के बारे में फिर मैं स्टूडेंट्स को बताऊंगी। वर्ष 2001 की जनगणना के अनुसार भारतवर्ष की जनसंख्या एक अरब से अधिक है, लेकिन आज 2020-21 में भारत की जनसंख्या में आवश्यकता से अधिक वृद्धि हो चुकी है। 2011 की जनगणना के अनुसार आज भारत की जनसंख्या 130 करोड़ का आंकड़ा पार कर चुकी है। सो, इस समय भी स्टूडेंट्स की एक्टिविटी क्या होगी कि वो ध्यानपूर्वक आपकी बताई हुई बातों को या किताब में जो ये पॉइंट लिखा हुआ है इसको ध्यान से सुनेंगे। नेक्स्ट आपका यहाँ पे फोर्थ पॉइंट है, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है जनसंख्या वृद्धि से समस्या, कि जनसंख्या वृद्धि होने से क्या-क्या समस्या का सामना करना पड़ता है। तो मैं स्टूडेंट्स को बताऊंगी जनसंख्या वृद्धि की मुख्य समस्याएं हैं भुखमरी, बेरोजगारी, अशिक्षा, निम्न जीवन स्तर। तो स्टूडेंट्स वाला कॉलम मैंने यहाँ पे जो है खाली छोड़ा हुआ है। यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि स्टूडेंट्स ने इस चीज़ को अपनी पुस्तक पुस्तक में लिखा या कॉपियों में लिखा, इस प्रकार से आप कुछ लिख सकते हैं या इसको आप ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। श्यामपट कार्य का जो लास्ट खंड है उसमें आपको मेंशन करना होगा ये सारे पॉइंट्स। अब देखिए मैंने यहाँ पे पॉइंट वन करके भुखमरी, टू करके बेरोजगारी, इस तरीके से लिखा हुआ है, पर आप ये कर सकते हैं कि आप एक ब्लैक पेपर ले सकते हैं और वाइट इंक यानी कि सफ़ेद इंक से आप उसके ऊपर ये पॉइंट्स लिख सकते हैं और उस पेपर को यहाँ पे पेज की कॉपी का जो पेज है वहाँ पे आप चिपका सकते हैं ताकि वास्तविकता जैसा वो लगे कि हाँ ब्लैक बोर्ड में जैसा हमने कार्य किया वो एज it is हमने यहाँ पे लगाया हुआ है। तो इस तरीके से भी आप लिख सकते हैं या फिर आप एक काला कागज़ में सफ़ेद इंक से लिख करके भी उसको यहाँ पे चिपका सकते हैं।
नेक्स्ट फिफ्थ पॉइंट है समस्या का समाधान। अब हमने समस्या पहले बताई थी, अब उसका हम समाधान जो है वो बच्चों को बता रहे हैं। तो मैं बच्चों को बताऊंगी जनसंख्या नियंत्रण के निम्न समाधान हो सकते हैं। पॉइंट वन है सबको शिक्षित किया जाए। नेक्स्ट है परिवार नियोजन के उपायों को अपनाया जाए और लास्ट है लोगों को जागरूक किया जाए। सो ये जो पॉइंट्स आप बच्चों को बता रहे हैं इसको भी आपको श्यामपट्ट कार्य में लिखना होगा। यहाँ पे भी मैंने डायरेक्ट मेंशन किया है, यही सारे पॉइंट्स जो आप टीचर्स एक्टिविटी में लिखे हैं उनको ही आप ब्लैक बोर्ड वर्क में जो है मेंशन करेंगे इस प्रकार से। और या फिर आप वही कर सकते हैं, काले कलर के कागज़ पे आप वाइट इंक से लिख के उस पेज पेपर को यहाँ पे चिपका सकते हैं। सो ये हो गया हमारा पूरा पाठ कंप्लीट, हमने सारी चीज़ें बच्चों को पढ़ा ली। अब आता है हमारा मूल्यांकन। मूल्यांकन यानी कि हम जांचेंगे बच्चों को कि हमारी सिखाई हुई बात बच्चे कितना समझ पाए, तो हम अपने टॉपिक से रिलेटेड कुछ प्रश्न उनसे पूछेंगे। तो पहला प्रश्न मैं बच्चों से करूंगी, जनसंख्या वृद्धि क्या है? क्या जनसंख्या वृद्धि क्या है अपने शब्दों में बताइए। इस प्रकार का प्रश्न मैं उनसे करूंगी। दूसरा प्रश्न मैं पूछ सकती हूँ, जनसंख्या वृद्धि को कैसे रोका जा सकता है? तो इस तरीके से मैं मूल्यांकन कर लूँगी कि बच्चे चीज़ों को कितना समझ पाए हैं। उसके बाद हमारा आता है कक्षा कार्य यानी कि क्लास वर्क। क्लास में हमने और क्या-क्या चीज़ें बच्चों से करवाई। तो एक प्रश्न मैंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, जनसंख्या वृद्धि रोकने में शिक्षा की क्या भूमिका है, यानी कि एजुकेशन क्यों ज़रूरी है जनसंख्या वृद्धि को रोकने या कंट्रोल करने के लिए। ये एक प्रश्न था जिसका उत्तर मैंने उनको बताया, चीज़ें एक्सप्लेन की। तो ये मैं अपने कक्षा कार्य में मेंशन करूंगी। नेक्स्ट हमारा आता है गृह कार्य यानी कि होमवर्क मैंने बच्चों को क्या दिया। तो मैंने एक कार्य उनको दिया जो यहाँ पे मेंशन है, जनसंख्या वृद्धि के बारे में विस्तार पूर्वक लिखो। तो जो भी बच्चों को मैंने पढ़ाया जनसंख्या वृद्धि के बारे में, उसके ऊपर वो विस्तार पूर्वक लिख करके लाएंगे, ये उनका होगा होमवर्क। अब यहाँ पे आपका lessonplan हो जाता है कंप्लीट और पेज के लास्ट में आपको लिखना होगा, लेफ्ट हैंड साइड आप लिखेंगे निरीक्षक के हस्ताक्षर और राइट हैंड साइड आप लिखेंगे छात्र अध्यापिका के हस्ताक्षर। छात्र अध्यापिका में आपके हस्ताक्षर होंगे और निरीक्षक के हस्ताक्षर में जो भी आपको जांच रहा होगा, जो भी आपका सुपरवाइज़र होगा, उनके हस्ताक्षर होंगे। तो ये था एक कंप्लीट lessonplan. किस प्रकार से बनाना है, किस प्रकार से टॉपिक लेना है, प्रश्न करने हैं और चीज़ों को समझाना है, ये सारी चीज़ें उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को समझ आ गई होंगी। वीडियो समझ आई होगी तो लाइक ज़रूर से कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को एंड फ्रेंड्स के साथ ज़रूर से शेयर करिएगा ताकि सभी तक इस प्रकार के नोट्स एंड कंटेंट जो है वो जा सके। सो, मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.